हेलो दोस्तों, welcome to civil Mantraa. मैं हूं anupam. आज का दोस्तों जो हमारा टॉपिक है वो है hot wire anemometer. अब hot wire anemometer का पहले हम बात करते हैं। इसमें हॉट वायर का मतलब क्या है, हम इसमें गर्म वायर का यूज करते हैं। एनीमोमीटर क्या है, एक तरीके की हमारी डिवाइस है जो रेट ऑफ फ्लो को मेजर करती है, वेलोसिटी के फ्लो को मेजर करती है, इसलिए हम इसको नाम देते हैं hot wire anemometer. अब हम बात करते हैं जो भी हमारी फ्लूइड है, कंप्रेसिबल फ्लूइड है, जैसे हमारी की गैस हो गई, इस तरीके से जो भी हमारा अगर हमें वेलोसिटी के फ्लो को मेजरमेंट करना है तो हम hot wire anemometer का यूज कर सकते हैं। जैसे मैंने लिखा है कि velocity of flow of a compressible fluid such as a gas. Okay, तो hot wire anemometer का आपका यूज समझ में आ गया होगा। अब इसमें जो हमारी वायर बनी होती है, जो हमारी हॉट वायर बनी होती है, वह हमारी प्लेटिनम की हो सकती है, निकल की हो सकती है या फिर टंगस्टन की हो सकती है। ओके, और जो इसका डायमीटर हम कंसीडर करते हैं वो फाइव टू टेन की पावर माइनस थ्री या एट टू टेन की पावर माइनस थ्री के बीच में होता है। ओके, जो हमारा वायर हम लेते हैं hot wire anemometer में यूज करते हैं, वो हमारा डायमीटर उसका कितना हो सकता है, फाइव इंटू टेन की power minus three to eight into ten की पावर माइनस थ्री। और जो उसकी लेंथ होगी वो कितना होगी, सोलह एम एम लेंथ होगी। ओके, जो दोस्तों hot wire anemometer है, अगर हमें वेलोसिटी के फ्लो को मेजरमेंट करना है hot wire anemometer की हेल्प से, तो हमारे दो कंडीशन होती है। एक हम मेजर कर सकते हैं कांस्टेंट, कैसे, कांस्टेंट करंट के मेथड से। ओके, और हमारा जो सेकंड होता है, हम यानी करंट को क्या करेंगे उस कंडीशन में कांस्टेंट रखते हैं। और सेकंड हमारा क्या होता है, अगर हम कांस्टेंट करें टेम्परेचर को तो भी हम क्या, क्या कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं कि हमारा रेट ऑफ फ्लो कितना है या फिर वेलोसिटी का फ्लो कितना है फ्लूइड का। ओके, जैसे हमारे की गैस हो गई। अब हम बात करते हैं इसके बेसिक प्रिंसिपल के ऊपर कि हमारा जो एनीमोमीटर बना होता है वो किस तरीके से प्रिंसिपल के बेस पे वर्क करता है। फिर हम बात करेंगे कांस्टेंट एनीमोमीटर कैसे होता है करंट के लिए और कांस्टेंट टेम्परेचर एनीमोमीटर कैसे वर्क करता है। ओके, पहले हम बात करते हैं एनीमोमीटर का, मैंने एक फिगर कंसिडर किया हुआ है जनरल। ये हमारा क्या है, ये हमारी क्या है, कंडक्टिंग वायर लगी हुई है। और जो कंडक्टिंग वायर इस तरीके से हमारी फिट होती है, ये हमारी सिरेमिक ट्यूब लगी होती है। सिरेमिक ट्यूब होता है, पूरा हमारा सिरेमिक का बना होता है। इसमें हमारी क्या होता है, क्या होता है, जो हमारी कंडक्टिंग वायर होती है दोनों क्या होती है इस तरीके से फिट होती है इन पैरेलल कंडीशन में। ओके, ये हमारा क्या है, हॉट वायर लगा हुआ है। अब क्या करते हैं, जब हमारा फ्लो होता है, फ्लूइड गैस का फ्लो होता है इस तरीके से, तो जब ये फ्लो होगा तो ये वायर क्या है, गर्म है अभी, ये हमारी ठंडी है, तो हमारी वायर क्या होगी, इसके कॉन्टेक्ट में जब आएगी तो इसको क्या करेगी, ठंडा करने का प्रयास करेगी। जब ये ठंडा करने का इसको प्रयास करेगी तो हमारी इस तरीके से हमारी लीड होती है, एल वन होती है, हमारी एल टू होती है, और ये व्हीट स्टोन ब्रिज से कनेक्ट होती है। जब हमारी वायर ठंडी होती है तो इसके कॉन्टेक्ट में एब्जॉर्ब करेगा इसको कि गर्म क्या करेगा, ठंडा करेगा, कूल करेगा। तो क्या होता है, जो भी हमारी रीडिंग होती है, जो भी हमारे चेंजेस होता है फ्लो का, वो हमारा क्या करता है, व्हीट स्टोन ब्रिज हमारा मेजर करता है डिफ्लेक्शन के द्वारा, उसको हम रिकॉर्ड कर देते हैं और हमें पता चल जाता है कि हमारा फ्लो, फ्लो कितना है या फिर वेलोसिटी का फ्लो हमारा कितना है। तो इस तरीके से वर्क करती है एनीमोमीटर। ओके, अब हम बात करते हैं कांस्टेंट करंट एनीमोमीटर के बारे में और कांस्टेंट टेम्परेचर एनीमोमीटर के बारे में। ओके दोस्तों, तो कांस्टेंट करंट में क्या होता है, जैसा कि फिगर कंसीडर है, एक हम इसको क्या कर सकते हैं, पाइप में कंसीडर कर सकते हैं। इसे हमारा पाइप हो गया, ठीक है, ऐसे दोनों हमारा क्या है, पाइप में अंदर है, ठीक है, इस तरीके से हमारा पाइप है। अब हमारा क्या है, ये हमारा फ्लो हो रहा है, वेलोसिटी हमारी फ्लो हो रही है, फ्लूइड की वेलोसिटी, गैस हमारा फ्लो हो रहा है। तो इस कंडीशन में क्या होता है, इस पूरे करंट को, जो हमारा रेजिस्टेंस का करंट है, उसको क्या करते हैं हम, एक कांस्टेंट करंट रखते हैं। यानी कोई भी वैल्यू मैंने मान लिया हमारा जी जो डिफ्लेक्शन है उसको मैंने जीरो रख लिया और कांस्टेंट करंट कर, कर लिया, यानी आई को मैंने क्या कर दिया, कांस्टेंट कर दिया, ठीक है। जब कांस्टेंट करूंगा तो अभी हमारी क्या है, ये हॉट वायर है, ये क्या है, गर्म है। जब ये गर्म है तो हमारा जब रेट ऑफ फ्लो इसमें आता है, यानी वेलोसिटी का फ्लो होता है, तो जो वायर होती है ये हमारी क्या करेगी, ठंडे होने का प्रयास करेगी, जैसे कि मैंने बताया। क्योंकि क्या है, क्योंकि अभी क्या है, गर्म है, जब ये ठंडी हवा आ रही है, फिर हमारा फ्लूइड आ रहा है, तो क्या करेगा, ये ठंडा होगा, ठीक है। तो इस कंडीशन में क्या होगा, हमारा करंट तो हमारा कांस्टेंट है, तो क्या होगा, जब इसमें फ्लो होता है तो तो जब ये दोस्तों कूल होती है, हॉट वायर हमारी कूल होगी, तो इसके रेजिस्टेंस में क्या होगा, चेंज होगा। क्या होगा, जब हॉट वायर ये कूल होगा तो इसके रेजिस्टेंस में चेंज होगा। जब रेजिस्टेंस में चेंज होगा तो हमारा जो गैल्वेनोमीटर है वो क्या करेगा, डिफ्लेक्ट करेगा, और हम रीडिंग को नोट कर लेते हैं। इससे हमें पता चल जाता है कि हमारा जो हमारा रेट ऑफ फ्लो है फ्लूइड का वह कितना है। ये तो होगी कांस्टेंट करंट की बात। अब आते हैं, हम बात करते हैं कांस्टेंट टेम्परेचर की बात, या फिर हम इसे कहते हैं hot resistance temperature, okay, anemometer. अब कांस्टेंट टेम्परेचर में क्या होता है, जो हमारी ये हॉट वायर है ना, ये हमारी जो हॉट वायर है, इसका टेम्परेचर हम क्या करते हैं, कांस्टेंट रखते हैं, ठीक है, इसका टेम्परेचर कांस्टेंट रखते हैं। और इस तरीके से हम जो गैल्वेनोमीटर हमारा जो है इसका, इसको क्या करते हैं, हम एक जीरो डिफ्लेक्शन पे सेट कर देते हैं। कितने, जीरो डिफ्लेक्शन पे सेट कर देते हैं। जब क्या करता है हमारा ये फ्लो होता है, फ्लूइड का फ्लो होता है, तो ये हमारी जो हॉट वायर है ये क्या हो जाएगी, कभी ठंडी होगी कभी गर्म होगी। अभी तो मैंने रेस्ट में रखा है एक रूम टेम्परेचर पे, जहां हमने क्या किया, इसको एक कांस्टेंट टेम्परेचर पे सेट कर दिया है। जो हमारा रेट ऑफ फ्लो हमारा इसमें होगा हॉट गैस का, तो क्या होगी, हॉट है या फिर कूल है, तो हमारा जो टेम्परेचर है ये क्या होगा, चेंज होता रहेगा। इसके कारण क्या होगा, रेजिस्टेंस में भी चेंज होगा। जब रेजिस्टेंस में चेंज होगा तो हमारा गैल्वेनोमीटर है क्या करेगा, डिफ्लेक्ट प्रोड्यूस करेगा। तो क्या करते हैं हम इसको कांस्टेंट हम कंटिन्यू रखते हैं। जैसे हमारा फ्लूइड फ्लो हुआ तो हमारी इसमें जैसे बढ़ गया, हमें रेजिस्टेंस हमारा चेंज होगा ना इसके कारण, तो हमें टेम्परेचर इसको हमेशा कांस्टेंट रखते हैं। जब बढ़ गया तो फिर हम कांस्टेंट को चेंज करते हैं टेम्परेचर को, फिर हमारा फ्लो हो रहा है फिर हम टेम्परेचर को कांस्टेंट रखते हैं। यानी एक कांस्टेंट टेम्परेचर को हम इसको हॉट वायर को कंटिन्यू बनाए रखते हैं और फ्लो हमारा कंटिन्यू होता रहता है। तो हम देखते हैं कि हमारा जो रीडिंग है डिफ्लेक्शन की कैसी हो रही है, कितनी हो रही है, तो हमें पता चल जाता है कि हमारा रेट ऑफ फ्लो हमारा कितना है, इस फ्लो की वेलोसिटी कितनी है। तो इस तरीके से दोस्तों मेजर करते हैं कांस्टेंट करंट का यूज करते करके, यहाँ करंट को कांस्टेंट रखते हैं, यहाँ पे हम क्या करें, कांस्टेंट करंट को रखा है, यहाँ हमने इस वायर का टेम्परेचर को कांस्टेंट रखा है। तो thank you watching this video. आशा करता हूं आपको ये वीडियो समझ में आएगा कि hot wire, hot wire anemometer कैसे होता है और इसका हम कैसे यूज करते हैं। Thank you watching this video दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज चैनल को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।